हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम palazzo Pant का एकदम नया और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन रेडी करने जा रहे हैं। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी पैंट वाले फैब्रिक की ही ये एक पट्टी कट की है और ये लगभग साढ़े तीन इंच चौड़ी है, ये देखिए, और लंबाई में ये पैंट की मोरी के बिल्कुल बराबर ही है। और इस पर ना मैंने पेस्टिंग भी लगा ली है एक तरफ, ये देखिए। अब हम इस पट्टी पे ना ये वाइन कलर की पट्टियाँ स्टिच करेंगे। ये मैंने अपनी पैंट के साथ कंट्रास्टेड पट्टी ली है, आप कोई भी कंट्रास्ट अपनी पैंट के साथ मैचिंग ले सकते हैं। तो ये पट्टी ना लगभग ढाई इंच चौड़ी ली है मैंने, ये देखिए ये पट्टी ढाई इंच चौड़ी है। और इसे ना हम ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे और प्रेस के साथ अच्छे से बिठा देंगे इस तरीके से। तो एक पट्टी मैंने ये वाइन कलर की रेडी की है और एक पट्टी मैंने सेम पैंट वाले फैब्रिक की इसी तरीके से बिल्कुल इसके बराबर ही रेडी की है। इसे भी मैंने ऐसे डबल फोल्ड करके ना प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। अब हम ना इन पट्टियों को इस नीचे वाले फैब्रिक के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। ऐसे रखेंगे डायगोनल शेप में। पहले हम इन पट्टियों को कट कर लेते हैं। तो इस पट्टी को ना हम ऐसे डायगोनल शेप में रखेंगे और उस हिसाब से पट्टी के बराबर बराबर यहाँ से कट कर देंगे इसको। अब हम ये वाली पट्टी के बिल्कुल बराबर ना अपनी सारी पट्टियों को कट कर लेंगे इस तरीके से। तो वाइन पट्टी को हम ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर ग्रीन वाली पट्टी को इस तरीके से रखेंगे। तो ग्रीन वाली पट्टी को भी ना हम वाइन वाली पट्टी के बिल्कुल बराबर बराबर कट कर लेंगे। तो पहले हम वाइन पट्टी को रखेंगे इस तरीके से ऐसे, और इसके ऊपर ग्रीन वाली पट्टी को ऐसे रखेंगे। तो ऐसे हम दो से तीन पट्टियों को रख लेंगे। उसके बाद हमें सिलाई लगानी है। ऐसे दो दो पैर का गैप लेते जाएं पट्टियों के बीच में और इस तरीके से पट्टियों को रखते जाएं। ऐसे पट्टियों को रखते हुए यहाँ पे हमें रफ स्टिच कर लेनी है। तो ऐसे आप पहले तीन चार पट्टियों को सेट करके रख लीजिए, उसके बाद ही आप सिलाई लगाएं। तो ये देखिए एक तरफ तो हमारी ये सिलाई लग चुकी है, ऐसे ही हमने दूसरी तरफ भी रफ स्टिच लगा लेनी है।
तो दोनों तरफ हमारी ये सिलाई लग चुकी है। अब हमने दोनों तरफ से ना इसको बराबर बराबर कट कर लेना है। तो हम इसे ना ऐसे पीछे से कट करेंगे अपनी ये वाली पट्टी के ना बराबर बराबर। तो सिलाई के साथ आप एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए बाकी सारी पट्टियों को कट कर दीजिए। तो एक तरफ से तो हमने पट्टियों को कट कर लिया है, अब हम दूसरी तरफ से भी ऐसे ही इनको कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने इस पैटर्न को दोनों तरफ से बराबर बराबर कट कर लिया है। अब हम इसे अपनी पैंट के साथ स्टिच करेंगे। तो पैंट को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और ये वाले पैटर्न को पैंट के ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे। ऐसे रखेंगे बिल्कुल बराबर और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगा देंगे जिससे हमने पट्टियों को स्टिच किया था। तो ये वाली सिलाई हमारी ऐसे लग चुकी है। अब हमने बॉर्डर को नीचे की तरफ कर देना है और यहाँ पे ना किनारी की सिलाई लगा देनी है। तो ये वाली किनारी की सिलाई भी हमारी लग चुकी है। अब हमने नीचे वाली साइड से ना इसको फोल्ड करना है। तो इसे नीचे से फोल्ड करने के लिए ना मैंने ये वाइन कलर की पट्टी ली है और ये लगभग डेढ़ इंच चौड़ी ली है मैंने पट्टी। लंबाई में ये पैंट की मोहरी के बिल्कुल बराबर ही है। अब हम इस पट्टी को ना एक तरफ से ऐसे आधा इंच फोल्ड करेंगे और यहाँ पे ना एक रफ स्टिच कर देंगे। तो ये पट्टी को ना एक तरफ से फोल्ड करके ऐसे हमने रफ स्टिच कर ली है। अब हम इस पट्टी को ना इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो पैंट को ऐसे सीधा करके ही रखेंगे और पट्टी को इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे, बिल्कुल बराबर रखेंगे हम। और यहाँ पे ना दो पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा देंगे। तो ये वाली सिलाई हमारी ऐसे लग चुकी है। अब हमने ना इस पट्टी को ऐसे पीछे की तरफ पलट के इस तरीके से कर देना है और पीछे से ना पट्टी को हम तुरपाई करवा देंगे यहाँ से। तो आगे की तरफ हम कोई भी सिलाई नहीं लगाएंगे, अगर सिलाई लगाएंगे तो वो बुरी लगेगी, इसीलिए हम पीछे से इसको सिर्फ तुरपाई ही करवाएंगे। तुरपाई के लिए आप यहाँ पे एक रफ स्टिच कर सकते हो। तो ये देखिए नीचे से हमने इस पट्टी को ना तुरपाई भी करवा दिया है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये पैंट का डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो इसे फिटिंग की सिलाई भी लग गई है और देखिए एकदम नया और कितना खूबसूरत हमारा ये पैंट का डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन ज़रूर ट्राई करें। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद ये होगी इसकी फ़ाइनल लुक। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.